प्रेमी ने एक यूप्ती से एक करपा प्रेम के चलते धारदार हतियार से तावर तोड़ हमला कर दिया सिर्फिर प्रेमी के हमले से 45 वर्ची नारायंग देवी की मौत हो गई वही मौत का नारायंग देवी की बेटी साधना गंभीर रूप से खायल हो गई जिसे खायल अवस्ता में मिनी पीजी आई सेंफरी में भरती कराया गया है सिर्फिर प्रेमी सिंटू उर्फ नंकिशोर को गिरफतार कर लिया है सिर्फिर प्रेमी के अपने जर्म का एकबाल कर लिया है पुलिस ने अभियुक सिंटू की निशान देही पर वारदात में प्रियुक्त धारदार हत्यार भी वरामत कर लिया जोर के ग्राम पासगनी का मामगा है यहां आई दीकी रात में एक उसी गाम के रहने वाले वियुक्त की द्वारा है उस महला को सरीय रैसी नुकिली चीज से मार कर चोट मौचाई जिससे उसकी नुटूर भी उस महला के साथ उसकी 20 वर्षी बेटी भी है जिसको भी जोट लगी है जैसे ही सुचना प्राप सोई चतकान मौके पर रहोल ही पुलिस की हो ताब और मैं मौके पर पहुंगा जो मजरूप दर्की है उसको इलाज के लिए सैफ़ाई अस्पताल में बश्तिक कराए गया उस उसको ग्रेक्टार कर लिया गया है उसकी निशा देही से जो आला खतल है वो बरामद हो गया है उसके पहने हुए कपलोग बरामद हुए है खाना जोर में अफ़ायाब दर्ज है विबेचना की जा रही है इंजिम को तत्काल जो है मैंजिस्ट्रेट के समझ कुश्ट कर उस